वेल्कम टू गगन इंटरप्राइज गगन इंटरप्राइज और विकास की पॉइंट में आपका स्वागत है आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ वर्ना फ्लूडिक की की कटिंग जो अपनी 20-20 मोडल में जो आये चाबी उसकी कटिंग करके मैं आपको दिखांगा अपनी के एंसी के ऑटमेटिक की कटिंग मशीन से है एनी कट मशीन है इसका नाम के एंसी 91 हमने इसका आपको प्रोसेस स्टार्ट करने सब्सक्राइब सबसे पहले हमने जाना है ट्रेस डूब्लीकेट ऑक्षन के अंदर उसके बाद हमने अपना चाबी का जो भी अपना डियाग्र यह यह, अब यह आप से क्लेंप की पूछ रहा है क्यों सा क्लेंप आपकी चाबी को अफोर्ड करेगा तो हम इसको करते हैं बी टाइंप ए है के भीट आप पे हमने से स्लैक्ट कर लिया है मैंग आप अपनी चाबी इसके उपर मशीन के उपर बांदने चलता हूं कि कि इस आक्षण पर इस ऐसे पर में इस चाबी को मशीन में प्रोपर भांद लिया है अब हम सीधा डुबली के टॉक्षण पर चले जाएं जो कोपी लिखा हुआ है इदर आप देख सकते हैं इदर कोपी लिखा है हम इधर सर्च करेंगे मशीन अटोमेटीक लिए अपरेट हो हो जाएगी कि आप देख सकते हैं आटमेटिक इसको यह ट्रेश करेगी कि अब देख सकते हैं अब देख सकते हैं को कि यह ट्रेश हो चुके है अब इसकर दूसरी तरफ से वह की कोड कर रही है कीमेरे पास का की कोड नहीं नीमा कोड से भी गटिंग करके दिखा सकता था का जा फ्रेंजनी कि अब यह ट्रेश कर लिए मशीन ने इसको कर लिया है आप यह देख सकते हैं जो हमारी में रिखाए घ्रस के ऊपर आ लिखा रहा है क्रेस करके और कटिंग करना स्टार्ट कर देगी कि आप देख सकते हैं सभी वाई कितना आसान है के एंसी ऑटोमेटिक की कटिंग मशीन को चलाना कि यह मारी मशीन अभी स्टार्ट होगी है मैं अब बोला चुप हो जाँ को कि शोर ज्यादा होता है थोड़ा सा चूंकि आधिकल मार्केट के अंदर जितनी भी चावी है थोड़ी हाड़ पितल में है तो इसमें मुझे चुप होना पड़ी है आप देख सकते हैं कितने चावी को कट कर रही है और जिस भाई को यह मशीन अगर ओडर करनी हो भी मेरे पास भूकिंग स्टार्ट है आप इसको ओडर भी कर सकते हैं मेरा नंबर स्क्रीन पर दिया हुआ है इसे हमारी एक्स्टूर की मशीन है आप देख सकते हैं कि यह पनी एक साइड चे चावी कटिंग हो चुकी है अब मैं इसको पलट के दूसरी तरफ से बान देदा हूं पर आप ध्यान रखें पहले सारा जितना भी डस्ट यहां पीतली कटा हो चुका है इसको सारा यहां से क्लीन कर लेना है आपने हैंट टो है कि क्लीन करना सबसे पहले है कि मशीन जब ट्रेसिंग पर चलती है तो उस तरीके में उपरेट होती है आप देख सकते हैं कितनी फिनीशिंग में अब मशीन को मैंने एपनी सेकेट चावी को सेकेट लेर पर बान दिया है अब आम दुबारा प्रोसेस स्टार्ट करते हैं कि अब कि अब कि अब कि अबना कि कटिंगी स्टार्ट हो चुकिए उसे थोड़ा नेट का इशू आ गया था कि अब देख सकते हैं सबसे बड़िया बात है यह बैटरी ओपरेट मशीन है आप कई भी इसको लेकर कर सकते हो आप को इसके अंदर आपको बैटरी का अपलर निहीं मिलेगा वह सुरी लाइट का अपल नहीं देख सकते हैं लाइट इसमें कहीं पर भी नहीं है कि पूर फुल बैटरी ओपरेटर एक बार चार्ज करो कि तीन सो से चार सो चावियां कि दिना टेंशन के आप काट सिकते हुए पर यह नहीं है आप इसको को नहीं करके रखोगे आपका काम हो जाए तो तुरन्ट मशीन को आफ करके रख देना अपी आपकी बैटरी बेक अप ज्यादा दिन चलेगी और अच्छी भी रहेगी सबसे जरूरी सुचना मैं आपको दे देता हूं आप जानते हैं विकास की पॉइंट और गगन इंटरप्राइस पे आपको बिना बिल के अमाल नहीं मिलेगा जिस भाई को भी मशीन लेनी हो तो पक्के बिल से समाल लेना पड़ेगा बिल आपकी सेफटी है अगर आपके ब अब देख सकते हैं अपनी चावी बन चुकी है अब मैं इसको आप देख सकते हैं चावी की फिनिशिंग कि जिस भाई को यह मशीन और करानी हो बुकिंग करानी हो तो आप विकास की पॉइंट पर कोल करके ओडर करा सकते हैं झाल